The internet is full of bro science, fake knowledge, half information, or propaganda. Your quest of reliable, authentic health information ends here. So subscribe this channel and hit the bell icon, and you never have to go anywhere else ever again.
सो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं डॉक्टर परमजीत, आप देख रहे हैं Dr.EDUCATION. आज हम बात करेंगे दिमाग की बीमारी Alzheimer's disease, old age बीमारी जो बहुत ही कॉमन, नाम सुना होगा आपने, नाम तो सुना होगा आपने Alzheimer's disease, नहीं सुना होगा तो हम बता देते हैं। Brain फंक्शन डिटोरिएट हो जाता है इस, इस बीमारी में और इसके बारे में काफ़ी रिसर्च हो रहा है, चल रहा है, होता रहता है और ये एक काइंड ऑफ बहुत बड़ा टॉपिक है जो कि डेमेंशिया से रिलेटेड है। डेमेंशिया मतलब लॉस ऑफ Brain फंक्शन, यानी कि आपकी सोचने समझने, काम करने, थिंकिंग एसेट्रा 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 की क्षमता, अपना खुद का ख्याल रखने की क्षमता कम हो जाती है, जो ज़्यादातर केसेस में बुढ़ापे में होती है। तो ये क्यों होता है, इसके बारे में बातचीत करेंगे। इसके कॉजेज क्या है, इसके डायग्नोसिस में क्या लेना, क्या क्या पॉइंट्स आते हैं, सिम्टम्स क्या आएंगे इसके अगर किसी को हमें डायग्नोस करना है तो, और टेस्ट क्या करना होगा और अल्टीमेटली इसका ट्रीटमेंट क्या होगा, इस सब बात पे बात करेंगे। और थोड़ा बहुत बात करेंगे PREVENTION की भी, क्योंकि PREVENTION is better than cure, right. So Alzheimer's disease, dementia, senile dementia भी कहा जाता है। सेनाइल डेमेंशिया का मतलब है कि बुढ़ापे में उम्र के साथ होने वाली दिमाग में जो डीजनरेशन है वो, यानी Brain फंक्शन कम हो जाना, राइट। और ये Alzheimer's disease सबसे कॉमन कारण है ओल्ड एज में डेमेंशिया होने का। मतलब आपकी मेमोरी, आपकी थिंकिंग और आपके बिहेवियर, ये तीनों में प्रॉब्लम आने लगती है। Memory, thinking, behaviour, right. So क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है, सवाल पैदा होता है। The exact cause of Alzheimer's disease is not confirmed, right, but there are many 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 researches going on जिसमें काफी सारे इंडिकेशंस हैं, चेंजेस हैं, रिस्क फैक्टर्स हैं, उससे पता चलता है कि एग्जैक्टली ये चीजें हैं तो alzheimer's के चांसेस बढ़ जाएंगे। और उस, वो है क्या, मतलब समझते हैं। So first of all, you are more likely to develop Alzheimer's disease अगर, if, what are the risk factors, if you are older, पहली बात, developing Alzheimer disease is, but it is, it is not a normal process of aging. हर इंसान जो बूढ़ा होगा उसको Alzheimer's होगा जरूरी नहीं है, right. It is not a normal path, मगर उम्र के साथ Alzheimer's होने के रिस्क बढ़ जाते हैं। बच्चों में Alzheimer's नहीं देखा जाता। सेकंड, अगर आपके किसी क्लोज रिलेटिव, आपके फैमिली में किसी को Alzheimer's है, ब्रदर, सिस्टर, पेरेंट, तो आपके चांस बढ़ जाते हैं। मतलब इसका जेनेटिक कंपोनेंट है, आपके डीएनए में कहीं ना कहीं इसका रिस्क फैक्टर आ जाता है।
Genetic link to Alzheimer's disease, so that is there. फिर बीइंग अ फीमेल, फीमेल को इसका रिस्क बढ़ जाता है मेल के कंपैरिजन में। अगर आपको कोई हार्ट की बीमारी है, हार्ट डिजीज या ब्लड वेसल्स डिजीज या हाई कोलेस्ट्रॉल है, high cholesterol, heart disease, blood vessel disease, इनसे alzheimer's disease का रिस्क बढ़ जाता है। और अगर आपको कोई सर में चोट लगी, head trauma, head trauma can also increase your risk of Alzheimer's. तो ये सारे रिस्क बढ़ाने वाले। alzheimer's के भी दो प्रकार हैं ना, दो प्रकार में इसको ऑनसेट पे आता है। ऑनसेट मतलब एक होता है early onset, early onset Alzheimer's disease मतलब सिम्टम्स जो है आपके साठ साल की उम्र से पहले पहले अर्ली ऑनसेट हो गया। सो साठ की उम्र से पहले आ जाने वाले को अर्ली ऑनसेट बोलेंगे और ये कम कॉमन है, कम कॉमन है। लेट ऑनसेट मतलब साठ के बाद होने वाला ज्यादा कॉमन है और जो रन करता है आपके फैमिली में, साठ की उम्र के बाद आपके फैमिली में सबकी याददाश्त, सबके दिमागी फंक्शन में प्रॉब्लम आती है, जेनेटिक रोल उसमें है, राइट। देन अर्ली ऑनसेट जो है लेस कॉमन है, मगर वो जल्दी जल्दी और जल्दी जल्दी तेज हो जाता है। अगर साठ से पहले आपका दिमागी फंक्शन कम होने लगा तो आपका दिमाग फंक्शन जो है बहुत जल्दी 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 खराब होने लग जाएगा। That is a bad thing, right. So कौन सा डेंजरस हुआ? Early onset Alzheimer's disease more dangerous than late onset Alzheimer's disease, ठीक। ऑल राइट, सो ये भी अर्ली वाला भी और लेट वाला भी दोनों के दोनों जेनेटिक कंपोनेंट है उसमें, फर्स्ट ऑफ ऑल। अब बात करते हैं कि अगर होगा तो पता कैसे चलेगा, सिम्टम्स क्या है। अगर किसी को इस तरह की brain डिसऑर्डर है, alzheimer's disease है, तो patient will have difficulty in many mental functions. मतलब नंबर वन, आपका इमोशनल बिहेवियर या पर्सनैलिटी चेंजेस आने शुरू हो जाएंगे। जिस बात से पहले आपको फर्क पड़ता था अब फर्क नहीं पड़ेगा। जो अफेक्शन किसी के लिए होता था अब कोई फर्क नहीं पड़ रहा, something like that. Language problem आ सकती है, भूल रहे हैं क्या बोलना था, इसको क्या बोलते हैं, उसको क्या बोलते हैं, या मेमोरी प्रॉब्लम भी आ सकती है। So language problem, memory problem, emotional behaviour, personality problem, perception problem, perception problem आ सकती है, thinking and judging problem, judgement का प्रॉब्लम आ सकता है। सो, ये बताना मुश्किल नहीं होगा कि यार ये कुछ तो प्रॉब्लम हो रही है, आपका दिमाग सही चल रहा है कि नहीं, ऐसा आप बोलते हो, right. So that is there, we will find out, वो पता चल जाता है, राइट। और पहला साइन इसका होता है फॉरगेटफुलनेस। पहला साइन होता है कि चीजें भूल रहे हैं, कहाँ रख दी, कहाँ रह गया, किया कि नहीं किया, वो हुआ कि नहीं हुआ, वो, वो डाला कि नहीं डाला। So a lot of, a lot of forgetfulness से एसोसिएटेड।
और एक याद रखिए, एक होता है नॉर्मल फॉरगेटफुलनेस कि एक नॉर्मल आदमी अपने दिनचर्या में कभी मोबाइल रख के भूल जाता है, कभी गाड़ी की चाबी कहीं भूल जाता है, कभी कुछ कभी कुछ। आ, लेकिन एक कॉग्निटिव इंपेयरमेंट जिसको बोलते हैं, माइल्ड भी फॉर्म में हो, माइल्ड कॉग्निटिव इंपेयरमेंट एक स्टेज है जो नॉर्मल फॉरगेटफुलनेस जो उम्र के साथ आती है, उम्र के साथ जो भूलने लगते हैं वो भी आता है, और alzheimer's disease के बीच में है माइल्ड कॉग्निटिव इंपेयरमेंट, मतलब नॉर्मल भूल भूल जाना उम्र के साथ, mild cognitive impairment, Alzheimer's disease, ये एक स्टेज के बीच में है। जिनको माइल्ड कॉग्निटिव इंपेयरमेंट है वो माइल्ड प्रॉब्लम होता है उनको थिंकिंग और मेमोरी में, जो उनकी डेली लाइफ डेली एक्टिविटी में इंटरफियर नहीं करता, ठीक है, ऐसा माइल्ड सा प्रॉब्लम होता है। लेकिन अगर आपकी डेली एक्टिविटी में इंटरफियर करने लगे, आज नहाया कि नहीं नहाया, अरे मैं तो नहा लिया था पर आपको पता नहीं, और दवाई खाई कि नहीं खाई भूल गए, तो that is a serious problem. Now that becomes Alzheimer's type. So और जो माइल्ड कॉग्निटिव इंपेयरमेंट है, they are often aware of their forget, उनको पता होता है कि मैं भूल गया, राइट। जो alzheimer's हैं उसमें मुश्किल है, राइट। और ऐसा भी नहीं है कि जिसको माइल्ड कॉग्निटिव इंपेयरमेंट है वो alzheimer's होगा ही होगा। So these can be a three three different things. So mild cognitive impairment को भी समझना जरूरी है, जिसके सिम्टम्स होते हैं थोड़ा बहुत डिफिकल्ट हो गए, एक टास्क को एक टाइम पे करना, मतलब एक से ज्यादा task, more than one task करना मुश्किल हो जाता है माइल्ड कॉग्निटिव इंपेयरमेंट कि आप भूल जाएंगे वो टास्क वो सब दोनों कर रहे हैं तो अरे यार इसमें क्या है कि नहीं, अरे यार एक पे काम करने तो मेरे को, समथिंग लाइक दैट। और उनको माइल्ड कॉग्निटिव इंपेयरमेंट में प्रॉब्लम सॉल्विंग में प्रॉब्लम आ सकता है, difficulty solving problems, forgetting recent event of conversations, भूल जाना उसके साथ क्या बात हुई थी नहीं बात हुई थी, फिर से बार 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 बताना आपको, अरे मैं बताया कि नहीं बताया, that kind of taking longer to perform a task which is a difficult activity, ये हो सकता है। और alzheimer's disease में क्या होगा आपका, there would be a difficulty in performing task that take some thought, जो पहले तो आराम आसानी से हो जाते, जैसे एक uh, कोई कॉम्प्लेक्स ब्रिज गेम खेलना, राइट, या फिर कोई एक नई चीज लर्न करना, समझना, कोई रूटीन करना, कॉम्प्लेक्स ऐसा कोई काम करना मुश्किल हो जाता है। और जो नॉर्मल रास्ते हैं उसमें भूल जाना, अरे यहाँ था कि यहाँ था, मैं भूल गया रास्ता, that is also an Alzheimer's sign. Language problem कि आप uh, किसी चीज का नाम भूल गए, मोबाइल फोन का नाम भूल गए, राइट, आइटम कहीं और रख के चल गए, या पूरा का पूरा सोशल स्किल भूल गए, राइट, गुरुद्वारे जाके मत्था नहीं टेक रहे, that is a huge thing. So something like that, ऐसे कुछ जो ऑफिशियल चीजें हैं और समझ में आ जाती है यार ऐसे कैसे भूल सकते हो, so that is a big sign. So Alzheimer's disease can become worse और सिम्टम्स धीरे धीरे बढ़ सकते हैं, स्लीप पैटर्न में चेंजेस आ सकता है, जो रात को जाग जाएं, डिल्यूजन, डिप्रेशन, एजिटेशन, राइट, कुछ बेसिक टास्क, खुद के खुद का खाना बनाना, कपड़े पहनना, ड्राइविंग करना, रीडिंग, राइटिंग, उसमें प्रॉब्लम आ जाना, अभी अभी क्या हुआ था वो चीजें भूल जाना, कभी कभी उसमें अरे they lose their self awareness, hallucinations, arguments, so you know violent behaviour जैसी चीजें भी हो सकती है। कई लोग एजिटेट, क्या हो रहा है मेरे साथ, राइट।
जजमेंट प्रॉब्लम आ सकता है, उनको पता नहीं चलेगा उनके लिए डेंजर क्या है, डेंजर क्या नहीं है, और गलत वर्ड इस्तेमाल हो जाना, सोशल कॉन्टैक्ट से बिल्कुल अलग रहने लग जाना कि एम्बेरसमेंट फील होना, बहुत प्रॉब्लम हो सकती है। इवन लेट स्टेज में फैमिली मेंबर को रिकॉग्नाइज करना मुश्किल हो जाता है उनके लिए। फैमिली मेंबर को रिकॉग्नाइज करना, लैंग्वेज समझना, भाषा समझना, खुद का ख्याल रखना बहुत मुश्किल हो जाता है। आगे चल के हो सकता है उनको खाने पीने में प्रॉब्लम हो जाए, मोशंस में प्रॉब्लम हो जाए, सो उनको ख्याल की ज़रूरत पड़ती है, पर पहले उनका डायग्नोसिस होना ज़रूरी है। ये होता है Alzheimer's disease. एग्जामिनेशन में क्या होता है, कंप्लीट फिजिकल एग्जामिनेशन डॉक्टर करता है, हिस्ट्री लेता है, mental function test, mental status examination होता है, जिसपे हमारा एक दूसरा वीडियो था, अगर आपने नहीं देखा तो उसको सर्च कर लीजिएगा, mental function, mental status examination. और डायग्नोसिस के लिए कुछ हमें दूसरी चीज़ों को रूल आउट करना पड़ता है। Dementia, loss of brain function के और भी कारण है, एनीमिया, खून की कमी, brain ट्यूमर, कोई भी क्रोनिक इन्फेक्शन, कोई दवाइयाँ से intoxication, depression, stroke, thyroid problem, vitamin deficiency या फिर नॉर्मल प्रेशर हाइड्रो हाइड्रोसेफेलस, ऐसी चीज़ें। उनके लिए फिर सीटी एमआरआई करना पड़ता है, पेट स्कैन करना पड़ सकता है, कोई brain ट्यूमर तो नहीं है, कोई स्ट्रोक तो नहीं है, पेट स्कैन भी किया जा सकता है दूसरी चीज़ों के लिए। The only way to know for certain कि अगर किसी को Alzheimer's है कि नहीं है, तो उसके लिए फिर brain टिश्यू चाहिए। वो डेथ के बाद निकाल के देखें तो फिर उसमें brain टिश्यू में एग्जामिन करके हमको पता चलता है कि हाँ इसको alzheimer था, बिना उसके परफेक्ट नहीं बता सकते। और इसका कोई क्योर नहीं है, देर इज नो क्योर। तो गोल होते हैं ट्रीटमेंट के, चलो जो बीमारी है उसको बढ़ने से रोक दो, प्रोग्रेशन रोक दो, डिफिकल्ट होता है, सिम्टम्स को मैनेज करो, राइट। होम का इन्वायरमेंट, घर का इन्वायरमेंट ऐसे बनाओ जिसमें आपको हार्म ना हो और सपोर्ट दो, राइट। कुछ दवाइयां आती हैं, दवाओं से क्या होता है कि आपकी बीमारी के प्रोग्रेशन का रेट कम हो जाए, आपका जो प्रॉब्लम है, बिहेवियर है वो कंट्रोल हो जाए, वायलेंट बिहेवियर ना हो। तो ये मेडिसिन जो होती हैं उसके साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं, उसके लिए इसलिए अपने डॉक्टर से रेगुलर बात करनी पड़ती है। रिमेंबर दैट Alzheimer's disease का प्रोग्नोसिस जो होता है हर एक के लिए डिफरेंट होता है। कुछ लोगों में वो दूसरी बीमारियों के वजह से ज़्यादा जल्दी और ज़्यादा बीमार होने लग जाते हैं, कई लोग बड़ी आराम से जीने लग जाते हैं इसके साथ, लेकिन इनको सपोर्ट की बहुत ज़रूरत होती है। अगर आपको डर है कि आपको ना हो जाए तो अपना PREVENTION करिए। PREVENTION के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है लो फैट डाइट। जी हाँ, stay on a low fat diet, eat foods high in omega three fatty acids. Omega three fatty acids, fish oils are very good for this, और exercise is very good. Mentally और सोशली एक्टिव रहना जरूरी है, लोगों से इंटरेक्ट करना जरूरी है मेंटली और सोशली। और कभी भी कोई brain इंजरी नहीं होनी चाहिए, तो हमेशा हेलमेट पहनो। Brain इंजरी अपने आप में फिर वो तो आपकी गलती है, इतनी सिंपल सी चीज़ में प्रॉब्लम हो जाएगा। तो, तो ये चार पांच चीज़ें आप PREVENTION के लिए करिए तो Alzheimer disease, Dementia आप मिनिमाइज कर पाएंगे अपने risk. That's all for Alzheimer's disease. Hope you like the video. अपने कमेंट्स में आप बता सकते हैं आपको किसी भी पॉइंट पे कोई कंफ्यूजन है और कौन सा पॉइंट आप रिलेट करते हैं। Thank you so much. Stay connected, stay healthy and like the video.